So welcome all of you my dear students. आज का जो हमारा टॉपिक है that is a vector differentiation. आज हम बात करेंगे vector differentiation के बारे में। हो सकता है ये वीडियो थोड़ा लंबा बन जाए क्योंकि आज के इस लेक्चर में हम पूरा vector differentiation को कवर कर देंगे। It means that exercise के साथ साथ सारे एग्जाम्पल्स हम लोग सॉल्व करेंगे, मेथड जो है वो सॉल्व करेंगे, फार्मूला जो है उसको भी देखेंगे। इस लेक्चर को देखने के बाद vector differentiation का कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं फंसेगा, कोई ऐसा भी ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो vector differentiation में से आपको फंस जाए फिजिक्स में। यही चीज अगर आप मैथ में देखते हो तो वो काफी लंबा टॉपिक है, फिजिक्स में उतना लंबा टॉपिक नहीं पढ़ना, जितना आपके सिलेबस में है सब कुछ पढ़ाया जाएगा। और याद रखिएगा बुक की जो पीडीएफ है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी जाएगी एंड जो आपकी नोट्स की पीडीएफ है वो भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। पहले आप लेक्चर पूरा कवर करें, उसके बाद आप जाकर बुक और नोट्स की पीडीएफ भी ले सकते हैं। सबसे पहला जो हमारा टॉपिक आता है vector differentiation. इसमें आप पढ़ेंगे क्या vector differentiation होता क्या है। डिफरेंशिएशन आप ऑलरेडी क्लास ट्वेल्थ से बढ़िया से पढ़ते आए हैं, क्लास ट्वेल्थ में खूब पढ़ा था डिफरेंशिएशन, मैथ में बढ़िया से मिला था, किए थे कि नहीं किए थे, डिफरेंशिएशन मिला था, इंटीग्रेशन मिला था, सब कुछ मिला था। थोड़े से इसमें जो सॉल्व करने के तरीके हैं वो अलग कर दिए जाएंगे, थोड़ा सा इसमें मैकेनिक्स घुसाया जाएगा, फिजिक्स घुसाया जाएगा इसमें, वो वाला डिफरेंशिएशन से थोड़ा सा भिन्न करने की कोशिश की गई है। हालांकि यही चीज अगर आप मैथ में पढ़ते हो फर्स्ट ईयर में ही, बीएससी फर्स्ट ईयर में, तब ये चीजें आपको बहुत आसान लगेंगी। अगर आप मैथ में ऑलरेडी पढ़ चुके हो डिफरेंशिएशन फिर तो बहुत आसान है, अगर नहीं पढ़े हो इन फ्यूचर आप पढ़ोगे ही डिफरेंशिएशन। सबसे पहले आप क्या करेंगे, रूल लिख लेंगे, रूल फॉर डिफरेंशिएशन, हेडिंग डालेंगे रूल फॉर डिफरेंशिएशन। डिफरेंशिएशन के क्या क्या रूल होते हैं। सबसे पहला जो पॉइंट दिया जा रहा है that's equal to first d by d t या डी डी टी ऑफ इसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं, डी डी टी ऑफ। सबसे पहले हम लोग फार्मूला लिख लेते हैं डी डी टी ऑफ। कोई फंक्शन दिया गया है f of t, f of t plus minus में जी ऑफ टी, ये कोई फंक्शन दिया गया, इसका क्या फार्मूला होगा हम जानते हैं, इस प्रकार से लिखा जाता है, इसे बोलते हैं d d t of f of t plus minus d d t of g of t, यही लिखेंगे। प्लस है तो प्लस होगा, माइनस है तो माइनस होगा। दूसरा फार्मूला क्या दे रहा है, दूसरा फार्मूला हमारा दे रहा है सी डॉट एफ टी, मतलब d d t of C dot में एफ ऑफ टी, जहां पर एफ क्या है, टी का फंक्शन है, बट टी सी क्या है, कांस्टेंट है, सी कांस्टेंट है, उसे बाहर कर लेंगे सी इंटू में। ये सभी लोग जानते हो, बताने की तो कोई आवश्यकता है नहीं, बट अगर इनकेस आप भूल गए होगे तो हम बता दे रहे हैं। तीसरा फार्मूला तीसरा फार्मूला दे रहा है d d t of f of t into में जी ऑफ टी, जहां पर टी का फंक्शन दो अलग अलग फंक्शंस हमने लिए हैं, दो के दोनों फंक्शंस ही हैं, कांस्टेंट नहीं है, वेरिएबल है। अब देखो डाट जो होता है ए डाट बी में क्या करते थे, फर्स्ट फंक्शन सेकंड का differentiation plus second function first का डिफरेंशिएशन, यही तो करते थे ना। यहाँ पर क्या करेंगे, पहले फर्स्ट का differentiation d d t f of t into में जी टी प्लस में second function first sorry second function का डिफरेंशिएशन होगा ना, एक का करेंगे दूसरे का नहीं करेंगे, दूसरा करेंगे तो एक का नहीं करेंगे, ठीक है, जी ऑफ टी इंटू में एफ ऑफ टी, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट हमारा दे रहा है यही, अगर डॉट प्रोडक्ट बजाय क्रॉस प्रोडक्ट में होता तो, डॉट प्रोडक्ट बजाय क्रॉस प्रोडक्ट में होता तो मतलब d d t of f of t cross में जी ऑफ टी, फिर के लिए क्या होता, यहां पर क्या करेंगे, देखो जब आपका ए डॉट बी के रूप में था तो पहले आप करते थे फर्स्ट फंक्शन का डिफरेंशिएशन सेकंड, फिर सेकंड का डिफरेंशिएशन फर्स्ट, कैसे भी कर लो, या तो आप कर दो फर्स्ट सेकंड का डिफरेंशिएशन प्लस सेकंड फर्स्ट का डिफरेंशिएशन, लेकिन आप क्रॉस प्रोडक्ट करते हो तो इसमें आपको ध्यान देना पड़ता है। क्रॉस प्रोडक्ट में कैसे करते हो, d d t of f of t cross g of t plus में f of t cross d d t of g of t. इसमें ध्यान ये देना पड़ता है, पहले फर्स्ट है तो फर्स्ट का ही डिफरेंशिएशन करो तब क्रॉस सेकंड लिखो, प्लस फर्स्ट वाला छोड़ो क्रॉस करके सेकंड प्रोडक्ट लिखो। इसमें आगे पीछे नहीं कर सकते क्योंकि A cross B doesn't equal to B cross A, minus B cross A के इक्वल होता है। नेक्स्ट नेक्स्ट जो हमारा फार्मूला दे रहा है वो क्या है, नेक्स्ट फार्मूला क्या है, नेक्स्ट फार्मूला दे रहा है F T G T H T, मतलब तीन हमारे कोई फंक्शंस दिए गए हैं, ठीक है, मतलब एफ ऑफ टी अभी तक दो फंक्शन था, dot g of t dot h of t. जब इस प्रकार से दिया गया हो तो कैसे करेंगे, सबसे पहले सबसे simple formula A dot B dot C के रूप में जब दिया गया हो, फर्स्ट का डिफरेंशिएशन कर दो एफ ऑफ टी डॉट में जी ऑफ टी डॉट में एच ऑफ टी, ठीक, प्लस फर्स्ट लिख लो f of t dot G T का डिफरेंशिएशन प्लस सॉरी डॉट में एच ऑफ टी।
इसको आप करली ब्रैकेट में कर लो ताकि आपको समझ में आता रहे। प्लस में फर्स्ट सेकंड लिख लो, F of T G of T into में d d t of H of T. अब समझ में आया आपको बात, मतलब सिंपल है, कुछ करना नहीं है। क्या करना है, सबसे पहले फर्स्ट का डिफरेंशिएशन सेकंड थर्ड, फिर फर्स्ट इंटू सेकंड का डिफरेंशिएशन थर्ड, फिर फर्स्ट सेकंड थर्ड का डिफरेंशिएशन, बस और कुछ एक्स्ट्रा नहीं की गई इसमें। इसी प्रकार अगर क्रॉस प्रोडक्ट के लिए निकालो तो उसके लिए भी आ जाएगा। क्रॉस के लिए जहां जहां डाट है वहां वहां क्रॉस कर देते हैं, मतलब आपका फार्मूला बनेगा डी डी टी ऑफ में एफ ऑफ टी क्रॉस में जी ऑफ टी क्रॉस में H of T, that's equal to क्या हो जाएगा D D T of F of T cross में G of T cross H of T plus में F of T F of T cross में D D T of G of T cross में एच ऑफ टी प्लस में यहाँ पर क्या मिलेगा हमको F of T cross G of T cross D D T of H of T, ये आपको मिलेगा। ठीक, बातें समझ में आई। ये आपके टोटल छः फार्मूले जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज में आएंगे आपके एग्जाम में। ये छः के छः फार्मूला आपको याद करना है। याद क्या करना, याद हो गया होगा। अब हम चले क्वेश्चन की तरफ, नोट डाउन कर लीजिए, हम इसके बाद आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। Take screenshot on, take screenshot on. Question solve करने से पहले थोड़ा सा एक सिंपल टॉपिक है जो आपको बता दें, हालांकि वो बहुत ज़्यादा सिंपल है, आप सभी को पता है। अगर कोई पोजीशन वेक्टर दिया गया हो तो उसके लिए हम वेलोसिटी एंड एक्सीलरेशन निकालना, वो सभी को मालूम है। बट कुछ स्टूडेंट ट्वेल्थ में मेहनत नहीं करके आए होते हैं, उनके लिए टफ पड़ सकता है, इसलिए मैं बता दे रहा हूँ ताकि उनको चीज़ें ऐसी ना लगे कि नहीं शायद हमसे कुछ छूट गया। बात समझ रहे हो ना? चलो, अगर मान लो क्वेश्चन में सॉल्व करते वक्त आपको कोई पोजीशन वेक्टर दे दिया गया, पोजीशन वेक्टर दे दिया गया, position vector, suppose that vector r की value x i cap plus y j cap plus z k cap, ये मान लो आपको पोजीशन वेक्टर दे दिया गया, आपको कहा गया वेलोसिटी निकालना है एंड एक्सीलरेशन निकालना है। तो वेलोसिटी निकालने के लिए सबसे पहले आप क्या करोगे, वेलोसिटी क्या होता है, rate of change of position known as velocity, यही तो कहते हो ना, या rate of change of displacement, ये एक प्रकार का डिस्प्लेसमेंट ही है, पोजीशन में डिस्प्लेसमेंट या डिस्टेंस आप बोल सकते हो। वेलोसिटी क्या होता है, रेट ऑफ चेंज ऑफ मतलब D D T of R, या फिर इसको लिख सकते हैं R dash, oh sorry R dot बोलते हैं इसको। क्या हो जाएगी ये, D d t of x i cap plus y j cap plus z k cap, या फिर इसको हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं d t i cap plus d d t of y j cap plus d d t of z k cap. This is your r dot, जिसे आप बोलते हो वेलोसिटी। ठीक, अगर हम इसका वेलोसिटी का मॉड निकालना चाहें तो आप सिंपली जानते हैं आई के कंपोनेंट का होल स्क्वायर, जे के कंपोनेंट का होल स्क्वायर एंड के के कंपोनेंट का होल स्क्वायर। इसी प्रकार अगर हम एक्सीलरेशन निकालें तो एक्सीलरेशन जिसे आप ए लिखते हो, a is equal to a is equal to d two r upon d t square होता है, d two r upon d t square. It means that आप इसे आर डबल डॉट लिखते हो, आर डबल डॉट मतलब दो बार डिफरेंशिएशन किया गया, r double dot. R double dot equal to क्या हो जाएगा हमारा, अब आर का दो बार डिफरेंशिएशन करेंगे मतलब d two upon d t square क्या हो जाएगा ये हमारा x i cap plus y j cap plus z k cap. It means that आपका आएगा d two x upon d t square i cap plus d two y upon d t square j cap plus d two y upon d t square k cap. This your r double dot, जिसे आप बोलते हो एक्सेलरेशन। आप फाइंड कर सकते हो आप, ये हमारा r dot r double dot निकला। अब r dot r double dot जब आप फाइंड कर पाए, अब हम चलते हैं इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन कर लेते हैं जिससे आपको चीजें समझ में आने लगे। नोट करिए इसको, हम लोग क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। एक क्वेश्चन है जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब ये क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आपको समझना ही होगा। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, कई बार पूछा जा चुका है, दो हज़ार सात में, दो हज़ार दस में, नौ में, पाँच में, ग्यारह में, तेरह में, अठारह में, कई बार आया हुआ है ये क्वेश्चन, इसलिए ये क्वेश्चन आप लोग ध्यान दीजिएगा। A particle moves along the curve, कोई पार्टिकल है जो कि किसी कर्व के अलोंग मूव कर रहा है, जिसका पोजीशन वेक्टर are मतलब दे रहा है पोजीशन वेक्टर, ये याद रखना, पोजीशन वेक्टर दे रहा है t cube minus four t i cap plus t square plus four t j cap plus t square plus four t j cap. इसमें एक मिसप्रिंटिंग देख रही है, देख रहे हो ना, t square plus four t दो बार कर दिया गया है। क्वेश्चन में थोड़ी सी मिसप्रिंटिंग है, हालांकि ये दो बार नहीं है, ऐसा मत समझ लीजिए कि जे कैप जे कैप आप ऐड करना है, नहीं, वो थोड़ा सा मिसप्रिंटिंग क्वेश्चन में दे रहा है। T square plus four t j cap एक ही बार है, थोड़ा सा आप उसे कट कर लीजिएगा। Plus eight t square minus three t cube k cap, ठीक है, where t is the time, find the magnitude of its tangential component of its acceleration at t equal to two. आपको टेंजेंशियल एक्सीलरेशन फाइंड करना है। टेंजेंशियल एक्सीलरेशन कैसे फाइंड करते हैं उसके लिए भी एक छोटा सा फार्मूला देख लो। जब भी आप निकालोगे टेंजेंशियल वेलोसिटी अगर आपको बोल दिया जाए, velocity in the direction of direction of x, आप किसी भी डायरेक्शन में फाइंड करो। अगर ए के डायरेक्शन बोला जाए तो ए लिखोगे, यक्स के डायरेक्शन बोला जाए तो यक्स लिखोगे। क्या निकालोगे? We x unit. समझ रहे हो? टेंजेंशियल वेलोसिटी अगर निकालो in the direction of x, x के डायरेक्शन में अगर आपको टेंजेंशियल वेलोसिटी निकालनी है तो we into x का कैप निकालोगे। यहीं पर टेंजेंशियल एक्सीलरेशन निकालना हो तो acceleration in the direction of x that is a unit vector x। इसी प्रकार आप इसे फाइंड करेंगे, क्वेश्चन इसी प्रकार लगाएंगे, ठीक है। ये फार्मूला नोट कर लीजिएगा, फार्मूला आपको हमेशा क्वेश्चन में मिलता रहेगा। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि आपको at t equal to two पर आपको एक्सीलरेशन फाइंड करना है, वो भी tangential component of acceleration find करना है। पहले टेंजेंट वेक्टर हम निकालेंगे जिसकी वैल्यू क्या होती है, v upon mod v। जब आप टेंजेंट वेक्टर निकाल पाओगे तो t का a में मल्टीप्लाई करा देंगे, t का जब a में मल्टीप्लाई करा देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, it's acceleration. सबसे पहले आपको r की वैल्यू क्या दी जा रही है वो लिख लीजिए। r की जो वैल्यू दी जा रही है r that's equal to t cube minus four t four t i cap plus का t square plus four t four t j cap plus का t square plus four t sorry eight t square minus three t square eight t square minus three t cube k cap. ये r की वैल्यू दी जा रही है, t t cube minus four t, t square plus four t, eight t cube eight t square minus three t cube, ये r की वैल्यू दी जा रही है। आपको निकालना है एक्सीलरेशन। सबसे पहले आप इसका वेलोसिटी निकालोगे। जब हम वेलोसिटी फाइंड करेंगे, velocity means v is equal to क्या होता है, d r upon d t. T के रिस्पेक्ट में इसका डिफरेंशिएशन कर दो, t के रिस्पेक्ट में पूरे का डिफरेंशिएशन करेंगे तो क्या मिलेगा, ये three t square minus four i cap, t square का differentiation two t, four t का differentiation four j cap plus का आठ दूनी सोलह t minus three t cube है, थ्री थ्री जा nine t square k cap. This is your velocity, this is your velocity. At t equal to two अगर निकाल लें, at t equal to two पर, t equal to to पर वेलोसिटी क्या मिल जाएगी हमें, v is equal to three t square है ना, थ्री इंटू टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर माइनस फोर, ठीक है, आई कैप प्लस का टू इंटू टी की वैल्यू दो रखनी है ना, प्लस का फोर जे कैप प्लस का सिक्सटीन इंटू टी की वैल्यू दो रखनी है, माइनस नाइन इंटू टी का स्क्वायर मतलब दो का स्क्वायर चार के कैप, ठीक है। थ्री फोर जा कितना हुआ बारह, ट्वेल्व जिसे आप बोलते हो, twelve minus four eight i cap plus two two जा four plus four eight j cap plus का सोलह दूना बत्तीस, नौ चौक छत्तीस, छत्तीस में से बत्तीस जाएगा तो माइनस चार बचेगा, minus four k cap. This is your velocity. अब अगर हम एक्सीलरेशन निकाल लें तो एक्सीलरेशन क्या होता है, चाहे डबल डेरिवेटिव आप पोजीशन वेक्टर लिखो आप, चाहे सिंगल डेरिवेटिव आप वेलोसिटी लिखो, बात तो एक ही हुई। एक्सीलरेशन ए इक्वल क्या होता है, d two r upon d t square भी होता है, दोनों फार्मूले होते हैं ना, d two r upon d t square चाहे लिखिए, या फिर ये फार्मूला इसका भी तो होता है d v by d t का। वी आप ऑलरेडी निकाले हो तो आप एक बार इसका डिफ्रेंसिएशन और कर दोगे। वी का डिफ्रेंसिएशन करिए कितना आएगा टी के रिस्पेक्ट में, थ्री टू जा सिक्स टी माइनस, देखो फोर का डिफ्रेंसिएशन जीरो होता है, six t i cap plus का टी का डिफ्रेंसिएशन टू टी का टू बचेगा ना, टू जे कैप। भाई समझो यार, फोर का तो कोई डिफ्रेंसिएशन होगा नहीं क्योंकि वो कांस्टेंट है, कांस्टेंट का डिफ्रेंसिएशन जीरो, टू टी है टू बाहर हो जाएगा, टी का वन प्लस का सिक्सटीन टी, सिक्सटीन टी का करोगे sixteen minus nine t square करोगे नौ दूनी अट्ठारह टी के कैप। ये मिला ए की वैल्यू, ठीक है। ए की वैल्यू मिली तो at t equal to two निकालेंगे तो ए बराबर क्या हो जाएगा, दो छः दूनी बारह आई कैप प्लस का टू जे कैप, भाई इधर टी तो है ही नहीं तो रखेंगे कहाँ पर, प्लस का सोलह माइनस अट्ठारह टी, सोलह माइनस अट्ठारह टी, अट्ठारह गुणे दो, अठारह दूना छत्तीस, छत्तीस के कैप मिला क्या, a is equal to twelve i cap plus two j cap minus का, देखो छत्तीस में से सोलह चला जाएगा कितना बचेगा, छः में छः गया जीरो, तीन में से गया दो, बीस k cap. This is your a. अब आपको इसमें निकालना क्या है, निकालना है आपको tangential component of its acceleration. पहले आप टेंजेंट वेक्टर भी तो निकालो, यूनिट टेंजेंट वेक्टर। जब तक आप यूनिट टेंजेंट वेक्टर नहीं निकालोगे तब तक आप टेंजेंशियल एक्सीलरेशन नहीं निकाल सकते हो। पहले यूनिट टेंजेंट वेक्टर निकालते हैं, चलो देखते हैं यूनिट टेंजेंट वेक्टर कैसे फाइंड करते हैं। निकालो यूनिट टेंजेंट Tangent vector that's equal to unit tangent vector बराबर क्या होता है, यूनिट टेंजेंट वेक्टर को हम रिप्रेजेंट करते हैं टी कैप से, that's equal to vector b upon में मॉड वेक्टर बी। देखो जो फार्मूले हम भूल गए हों वो क्वेश्चंस में कवर होते चलेंगे, इसलिए आप ध्यान दीजिएगा। वेक्टर we की वैल्यू कितनी थी, वेक्टर we की वैल्यू ये एट आई कैप, क्यों उतना वैल्यू रखेंगे फिर टी की वैल्यू टू रखेंगे तो कोई मतलब निकलेगा नहीं। Eight i cap plus eight j cap minus का four k cap divide by unit vector v। या तो हम इसको ऐसा भी तो लिख सकते थे ना, ये किसके बराबर था ये बताओ, यहां से आप फोर अगर कॉमन कर लेते तो कितना मिलता हमें, टू आई कैप प्लस का टू जे कैप माइनस का के कैप, मिलता कि नहीं मिलता। तो यहाँ पर भी हम वही लिख सकते हैं, फोर आप कॉमन कर लो, फोर हमने कॉमन कर लिया, two i cap two j cap minus का के कैप मिला, सेम चीजें। अब आप मॉड निकालते तो स्क्वायर रूट ऑफ इसका whole square, square root of four बाहर है तो फोर का होल स्क्वायर, आई के कंपोनेंट का होल स्क्वायर, टू का होल स्क्वायर, जे के कंपोनेंट का होल स्क्वायर प्लस के के कंपोनेंट का होल स्क्वायर। भाई माइनस वन का होल स्क्वायर करोगे प्लस वन ही तो आता है, प्लस वन ही तो आता है। मिला क्या हमको, ये क्या मिल गया, ध्यान से समझेंगे, four two i cap plus का टू जे कैप माइनस का के कैप डिवाइड बाई फोर का होल स्क्वायर है, बाहर करोगे फोर बाहर निकलेगा। भाई चाहे इसको अगर हम करते तो आठ का होल स्क्वायर चौसठ बनता, चौसठ बनता, कोई मतलब निकलता। सोलह कॉमन करते उसमें, जब सोलह आप कॉमन करते क्योंकि चार चौक सो, सोलह होता है, सोलह कॉमन करते तो इधर कितना बचता, चार, चार का वर्गमूल दो, बात एक ही आती, कोई दिक्कत नहीं था। फिर स्क्वायर रूट में कितना बचा, टू का होल स्क्वायर फोर, टू का होल स्क्वायर फोर, वन का होल स्क्वायर वन। मिला क्या हमको, फोर से फोर कैंसिल हो गया, टू आई कैप प्लस का टू जे कैप माइनस का के कैप, ये under root nine, under root nine की वैल्यू थ्री, ये आई यूनिट टेंजेंट वेक्टर। अब टेंजेंशियल कंपोनेंट ऑफ वेक्टर निकालना आपको, क्या निकालना, टेंजेंशियल कंपोनेंट ऑफ वेक्टर, ये यूनिट वेक्टर टी निकला। अब निकालेंगे जब हम tangential tangential component of of क्या बो, बोल रहा है हमारा question, tangential component of acceleration निकालना है ना, of acceleration that's equal to क्या हो जाएगा, टी इंटू में ए। टी यूनिट यूनिट की वैल्यू क्या है, one by three two i cap plus two j cap minus का के कैप, यही है बिल्कुल। ए की वैल्यू क्या है, कुछ दिख रही है ए की वैल्यू, ए की वैल्यू यहाँ पर है twelve i cap, twelve i cap plus two का j cap minus twenty k cap, One third two twelve two जा ट्वेंटी फोर, टू टू जा फोर, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ट्वेंटी। कितना आया, चौबीस चार अट्ठाईस बीस अड़तालीस बटे तीन, सोलह तीन अड़तालीस होता है sixteen. Tangential component of acceleration कितना आया, सिक्सटीन। नोट करिए, take screenshot soon, take screenshot soon, note कर लीजिए, आगे चलते हैं, टेक स्क्रीनशॉट सोन। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन करा है वो भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा जा चुका है और काफी सिंपल है। इसके पहले मैंने जो दो फार्मूले बताए ना, in the direction of x के डायरेक्शन में अगर हमें निकालना होगा, डायरेक्टली पूछ लिया टेंजेंशियल एक्सीलरेशन या टेंजेंशियल वेक्टर ऑफ एक्सीलरेशन कह दिया गया, तब आप ऐसे निकालोगे T dot oh sorry unit vector T dot में ए, या unit vector T dot V निकालोगे जब आप वेलोसिटी पूछा गया। बट अगर वहीं पर इन the direction of किसी के डायरेक्शन में निकालना होता, मान लो एक्स के डायरेक्शन में निकालना होता, तब आप ए डॉट एक्स कैप करते, वेलोसिटी के लिए वी डॉट एक्स कैप करते। बातें समझ गए। जैसे क्वेश्चन क्या कर रहा है, a particle moves along the curve x equal to two t square. कोई पार्टिकल है जो कि मूव कर रहा है किसके along, x equal to two t square के, and y equal to t square minus four t, z equal to three t minus five, where t is time, जहां पर टी टाइम है। Find the component of its velocity, हमें component of its velocity find करना है एंड एक्सीलरेशन भी फाइंड करना है time t equal to one पर, जो कि in the direction of i minus three j plus two k। यही चीज हमने बताया। पहली चीज तो आपको x और y और z की वैल्यू दी जा रही है, गिवन यहां पर लिख लेंगे, given given x is equal to कितना दिया जा रहा है, two t square, y equal to कितना दिया जा रहा है, that's equal to t square minus four t, z equal to दिया जा रहा है कितना, थ्री टी माइनस फाइव। ये चीज है, x और y और z की वैल्यू दी है। सबसे पहले आप पोजीशन वेक्टर निकाल लो, Position vector r equal to क्या होता है, x i cap plus y j cap plus z k cap. X की वैल्यू क्या है, two t square i cap plus y की वैल्यू है t square minus four t j cap plus z की वैल्यू है three t minus five k cap. बोलो हाँ या ना। ये आया हमारा r की वैल्यू। इसी प्रकार आप वेलोसिटी एंड एक्सेलरेशन फाइंड कर लो। जब हम निकालेंगे velocity, velocity v equal to क्या होता है, d r upon d t. इसे शुद्ध फॉर्म में पढ़ते हैं, मतलब प्योर फॉर्म में पढ़ते हैं, d d t of r.
क्या हो जाएगा, आर का डिफरेंशिएशन टी के रिस्पेक्ट में करना, टी के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करो, four t i cap plus का टी स्क्वायर है तो two t minus four j cap plus का थ्री टी माइनस फाइव है, फाइव का डिफरेंशिएशन जीरो होगा, क्यों? क्योंकि इसमें टी का कोई टर्म तो है नहीं, यहाँ पर three k cap. It means that velocity क्या मिला आपको, four t i cap plus two t minus four j cap plus three t three k cap. At अगर at t equal to one पर निकालें, क्योंकि टी इक्वल टू वन हमारा दे रहा है, उस पर वेलोसिटी कितना होगा, वेलोसिटी होगा that's equal t equal to one रख दो, four i cap, t equal to one रखोगे तो two minus four minus two हो जाएगा, minus two j cap plus का three k cap. This is your velocity at time t equal to one. Acceleration find करोगे तो एक्सीलरेशन फाइंड करोगे, एक्सीलरेशन बराबर क्या होता है, second derivative of position vector and first derivative of velocity. Velocity का फर्स्ट डेरिवेटिव करो, फोर टी है तो मिलेगा four i cap, two t minus four है प्लस का टू जे कैप, क्योंकि टू टी टी का वन होता है, टू मिलेगा, फोर कुछ नहीं मिलेगा। थ्री का कोई भी डिफरेंशिएशन नहीं होगा, क्यों? क्योंकि टी का टर्म नहीं है, कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो, तो four i plus two j. इधर टी का कोई टर्म ही नहीं मिला। At t equal to t one पर भी यही होगा, एट अगर आप निकालोगे टी इक्वल टू वन पर भी वही होगा acceleration, four i cap plus का टू जे कैप। कुछ चेंजिंग होगी? नहीं होगी, क्यों? क्योंकि भाई टी का टर्म है ही नहीं इसमें। अब यहां पर क्वेश्चन क्या कह रहा है, हमको निकालना है find component of its velocity. Component of velocity निकालनी है इन the direction of, यहां पर देखो in the direction of i minus three j plus two k. हमें कंपोनेंट फाइंड करना i minus three j plus two k. यहां पर हम मान लेते हैं कि यहां पर यक्स की जो वैल्यू दी जा रही है, यक्स की जो वैल्यू दी जा रही है, it means that x की वैल्यू दी जा रही है आई, आप कुछ भी मान सकते हो, यक्स वाई जेड स्टार कुछ भी मान सकते हो, i cap minus three j cap plus का टू के कैप, यक्स की वैल्यू दी गई है। हमें फाइंड क्या करना है, हम फार्मूले में क्या पढ़े हैं, velocity of component, component of velocity find करने in the direction of x, v into x cap पढ़े थे। तो यहाँ पे एक्स कैप निकाल लो, एक्स कैप, एक्स कैप क्या होगा, vector x upon mod vector x. Vector x लिख लो, i minus three j plus का two k divide by mod vector x निकालोगे, आई के कंपोनेंट का होल स्क्वायर वन का whole square plus j component का होल स्क्वायर माइनस तीन का होल स्क्वायर करोगे plus का टू का होल स्क्वायर, ठीक, i minus three j plus का two k divide by square root of one का whole square one plus nine plus four, आया कितना, i minus three j plus का टू के डिवाइड बाई नौ चार तेरह एक चौदह square root of fourteen. This is unit vector x. Unit vector x की ये वैल्यू मिली, यही कह रहा है ना। अब हमको फाइंड क्या करना है, हमको फाइंड करना है कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी। सबसे पहली चीज पूछी जा रही है कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी, निकालो। फर्स्ट आप निकालोगे component of velocity in the direction of in the direction of किसके, एक्स के, इन the direction of, क्योंकि हमने लेट किया लेट किया हमने लेट कर लिया कि एक्स इक्वल टू इतना है। कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी फाइंड करेंगे in the direction of x कितना आएगा, कैसे निकालोगे, that's equal to क्या होगा, velocity component v into x का कैप। We क्या है हमारा, ये फोर आई कैप, इससे हमें नहीं मतलब क्योंकि t की वैल्यू हमें वन रखनी है, फोर आई कैप हम रख लेते हैं, minus two j cap plus three k cap. X cap की वैल्यू क्या है, i minus three j plus two k divide by square root of fourteen. I dot I one होता है तो four, J dot J one होता है तो माइनस माइनस प्लस हो जाए थ्री टू जा सिक्स, थ्री टू जा six, square root of fourteen, छः छः बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह। This is component of your velocity. आया है आया है कंपोनेंट ऑफ your velocity, बिल्कुल सही है। क्वेश्चन में क्या दे रहा है, eight under root fourteen by seven. अरे भाई ये कैसे नहीं कर पाओगे, बिल्कुल है। अरे सोलह square root of fourteen by square root of fourteen into square root of fourteen, fourteen से ऊपर नीचे हमने गुणा कर दिया, गुणा कर दोगे कितना हो जाएगा, sixteen square root of fourteen divide by fourteen, दो और सोलह दो सौ चौदह, आया कितना, eight square root of fourteen by seven मिला। यही था बस, और क्या, वही ये आया है और कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे सोचो कि फार्मूले सॉरी आंसर में दिक्कत आ गई। कंपोनेंट ऑफ एक्सीलरेशन निकालेंगे, Component of acceleration acceleration in the direction of in the direction of x, x के डायरेक्शन में अगर हम निकालेंगे तो क्या मिल जाएगा हमारा, a into में x cap, a into में x cap. A की वैल्यू रखेंगे कितना है, four i plus two j, into में एक्स कैप की वैल्यू कितनी है, that's i minus three j, i minus three j plus का two k divide by square root of fourteen. I dot I one होता है तो मिलेगा four, j dot j one होता है तो माइनस थ्री टू जा सिक्स प्लस का, देखो के इसमें है ही नहीं, के जीरो है, जीरो से अगर हम के में मल्टीप्लाई कराएंगे तो जीरो मिलेगा, divide by square root of fourteen minus two by square root of fourteen. उसी के टर्म में अगर इसको भी लिखना चाहें तो क्या कर लेंगे, minus two square root of fourteen divide by fourteen, two seven जा फोर्टीन होता है, minus square root of fourteen by seven. This is your answer. Upon seven के रूप में अगर लिखना चाहें तो ठीक है, माइनस फोर्टीन बाई सेवन। इस प्रकार के क्वेश्चंस अगर आ जाए तो लगा लोगे, हालांकि एक्सरसाइज में भी इस प्रकार के क्वेश्चंस आए हैं। सो नोट डाउन कर लीजिए, टेक स्क्रीनशॉट सुन, टेक स्क्रीनशॉट सुन। बातें समझ में आई कि नहीं आई? नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कहा जा रहा है हमारा so that if r equal to a sine omega t, r की वैल्यू दी जा रही है a sine omega t plus b cos omega t, ये आर की वैल्यू है। Where a b omega are constant, जहां पर ए कांस्टेंट है, बी कांस्टेंट है एंड ओमेगा कांस्टेंट है, ठीक है। Then हमें ये फाइंड करना है कि d two r upon d t square equal to minus omega square r, ये हमें प्रूव करके दिखाना है। दूसरी चीज r cross d r upon d t जो होगा that's equal to minus omega a cross b होगा। चलो देखते हैं कैसे हम लोग फाइंड करेंगे। सबसे पहले हमें दिया क्या जरा आर बराबर ए साइन ओमेगा टी लिख लेंगे। गिवन गिवन are बराबर a sine omega t, a sine omega t plus b cos omega t plus b cos omega t, और ए बी और ओमेगा हमारा क्या है, कांस्टेंट है। हमें प्रूव क्या करना है, टू प्रूव हमें करना है प्रूव that first first आपको क्या प्रूव करके दिखाना है, d two r upon d t square, d two r upon d t square that's equal to minus omega square r. And second चीज आपको प्रूव करनी है r cross d r upon d t, d r upon d t. जब हम ऐसे लिखे ना तो इसका मतलब है इसके ऊपर लगा लिया करो वेक्टर, ठीक है। अगर हम भूल भी जाए तो मत ये ध्यान देना कि अरे सर आपने तो लगाया नहीं, हम कैसे लगा दें, वो चीजें मत करना, ठीक है। यही हमको प्रूव करना है। दो चीजें हमें प्रूव करके लानी है। अगर आर की वैल्यू दी गई है, फर्स्ट ये प्रूव करना है, सेकंड ये प्रूव करना है। इससे ही आपको दिख रहा है आर दिया गया है, आपको d r upon d t भी चाहिए, d two r upon d t square भी चाहिए। सबसे पहले हम d r upon d t निकाल लेते हैं, सॉल्यूशन देखेंगे इसका सॉल्यूशन। सबसे हम पहले हम क्या निकालते हैं, d r upon d t.
D R upon D T. D R upon D T निकालेंगे तो कितना मिलेगा, ए साइन ओमेगा टी है ना, कितना है बताओ, ए साइन ओमेगा टी ना, ए साइन ओमेगा टी। सबसे पहले लिखते हैं, जब भी सॉल्यूशन करते हैं तो सबसे पहले लिख लेते हो आपको जो दिया गया होता है, वेक्टर are दिया गया है तो वो पहले लिख लो, that's equal to A sine omega t plus में बी कॉस ओमेगा टी, ये आपको गिवन है, लिख लिया। आप सबसे पहले निकालो D R by D T, अब आसान हो जाएगा ना, पास में रहेगा, ऊपर नहीं देखना पड़ेगा बार बार। ए हमारा कांस्टेंट है, कांस्टेंट कर लिया। साइन का डिफरेंशिएशन कॉस होता है, कॉस ओमेगा टी। अब ओमेगा टी का करोगे तो कितना बचेगा हमारा ओमेगा, ठीक मिला, बहुत बढ़िया। प्लस का बी हमारा कांस्टेंट है, कॉस ओमेगा टी का डिफरेंशिएशन, कॉस का differentiation minus sine omega t हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर आ जाएगा माइनस। अब ओमेगा टी करोगे फिर से आएगा आपका ओमेगा, फिर से आएगा आपका omega. It means that it means that आपको मिला ओमेगा, अगर कॉमन कर लो A cos omega t minus B sine omega t, ये मिला आपको d r upon d t. अब जब d r upon d t आपको मिल गया तो आपको और एक चीज की जरूरत पड़ेगी, d two r upon d t square की भी तो जरूरत पड़ेगी कि नहीं पड़ेगी, बिल्कुल। D two r upon d t square भी निकाल सकते हैं, and d two r upon d t square निकाले तो d two r upon d t square निकालेंगे तो ओमेगा तो हमारा बाहर ही है। अब इसका डिफ्रेंसिएशन करो, ए कॉस ओमेगा टी का differentiation minus sine omega t होता है। अब ओमेगा टी का डिफ्रेंसिएशन फिर से ओमेगा बच जाएगा, ठीक, minus B sine omega t differentiation cos omega t into में फिर से हमारा ओमेगा टी करोगे तो ओमेगा बच जाएगा। देखो ओमेगा इसमें भी कॉमन है, ओमेगा कॉमन है तो ओमेगा कॉमन हो जाएगा, ओमेगा स्क्वायर are मिलेगा क्या, minus A sine omega t minus B cos omega t. अगर हम यहीं पर माइनस बी कॉमन किए होते तो ये पॉजिटिव हो जाते। और ये किसकी वैल्यू है, फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट से देखो, A sine omega t plus B cos omega t, unit vector r की वैल्यू, सॉरी वेक्टर are की value minus omega square vector r d two r upon d t square, using equation using equation first. दूसरा तो हमारा प्रूफ हो गया, सॉरी पहला पहला प्रूफ हो गया कि नहीं प्रूफ हो गया, बिल्कुल प्रूफ हो गया, पहला प्रूफ है, देख पा रहे हो। बात करें दूसरे की, दूसरा कैसे प्रूफ होगा, हमको निकालना क्या, r cross d r upon d t निकालना है, vector r cross d r upon d t. R cross की वैल्यू क्या है, आर की value A sine omega t, A sine omega t plus B cos omega t, cross में d r upon d t की वैल्यू क्या, ओमेगा से मल्टीप्लाई करके लिख सकते हो यहाँ पर, omega A cos omega t minus omega B sine omega t. ठीक, मल्टीप्लिकेशन कराओ, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, ए का ए के साथ कराएंगे तो क्या हो जाएगा, ओमेगा तो है ही, A cross A sine omega t into में कॉस ओमेगा टी। अब इसी का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन उसके साथ करेंगे, माइनस ओमेगा हो जाएगा A cross B sine square omega t, sine square omega t. अब इसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन इसके साथ कराना है तो ओमेगा मिलेगा प्लस का omega B cross A cos square omega t. अब इसी का क्रॉस प्रोडक्ट हमारा इसके साथ कराना है, क्या मिलेगा, माइनस का omega B cross B sine omega t into में कॉस ओमेगा टी, या cos omega t into sine omega t. ठीक, क्रॉस प्रोडक्ट है तो एक तरफ से ही लिखेंगे, ज़्यादा अच्छा लगेगा, कॉस ओमेगा टी इंटू में sine omega t. B cross B zero, A cross A zero, कारण इटसेल्फ मल्टीप्लिकेशन क्रॉस प्रोडक्ट में जीरो होते हैं। मिला क्या हमको, minus omega A cross B sine square omega t और प्लस का omega B cross A cos square omega t. अब इसको अगर हम थोड़ा सा और प्रूव करेंगे, minus omega A cross B sine square omega t, इसको भी ए क्रॉस बी के रूप में थोड़ा सा लाने की कोशिश करेंगे तो ए क्रॉस बी के रूप में आ गया तो माइनस हो जाएगा, minus omega A cross B cos square omega t. यहाँ से कॉमन क्या है, minus omega A cross B common है, A cross B that's common क्या हो गया, sine square omega t plus हो जाएगा कॉस स्क्वायर ओमेगा टी। क्यों? क्योंकि हमने माइनस कॉमन कर लिया ऑलरेडी ना। Sine square omega t plus cos square omega t value कितनी होती है, वन, मिला के हमको minus omega A cross B R cross d r upon d t. ठीक भाई, omega A cross B find करना था, चाहे आप omega A cross B find करो, एक ही बात है ना। अरे ओमेगा से मल्टीप्लाई करा दो, माइनस ओमेगा ए क्रॉस में बी, अभी कोई प्रॉब्लम, एक ही चीज है, कोई प्रॉब्लम नहीं। नोट कर लीजिए, take screenshot on, take screenshot on. Next जो हमारा क्वेश्चन दिया रहा है वो कह रहा है a particle P is moving on a circle. कोई पार्टिकल पी है जो कि सर्कल में मूव कर रहा है, on a circle of radius r, जिसका रेडियस are है, with constant angular velocity omega, किसी कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से मूव करा है, जिसकी value d theta upon d t होती है, आप सभी जानते हो। So that acceleration is minus omega square r. आपको एक्सीलरेशन प्रूव करना है माइनस ओमेगा स्क्वायर are. पहले करा है कोई एक पार्टिकल है जो कि मूव करा है किसी सर्कल में, कोई पार्टिकल है जो कि किसी सर्कल में मूव कर रहा है, सर्कल हमसे वैसे भी नहीं बनेगा, आप सभी जानते हो, हम भी जानते हैं, ज़्यादा कोशिश ना करते हुए हम लोग आगे बढ़ते हैं। ठीक, ये वाई एक्सिस और ये x axis, this is your x axis, this is your y axis. अब इसका जो रेडियस है वो कितना है, रेडियस है वो कितना है, आर। आर रेडियस पे ये पार्टिकल मूव कर रहा है जिसका नाम है पी। मान लो ये थीटा एंगल पर झुका हो एक्स एक्सिस पर, तो आर क्या हो जाएगा तब हमारा, ये आर कॉस थीटा और ये आर साइन थीटा. एक्स को हम जानते हैं आई कैप बोलते हैं, वाई को जानते हैं हम जे कैप बोलते हैं। प्रूव करना है आपको, प्रूव क्या करना है, टू प्रूव, प्रूव क्या करना है, प्रूव करने के लिए कह रहा है so that acceleration is omega square r. Acceleration जो होगा माइनस ओमेगा स्क्वायर are के बराबर होगा, यही हमको प्रूव करना है। Where where omega is equal to angular angular velocity, a is acceleration, r is position vector. तो पोजीशन वेक्टर इसके लिए क्या होगा बताओ, आर है पोजीशन, are की अगर हम यहां पर वैल्यू देखें, आर की वैल्यू भाई पॉइंट पी की वैल्यू देखें तो कितना मिलेगा, cos cos theta comma sine theta, यही मिलेगा। अगर हम आर देखें क्या होगा, r cos theta i cap plus r sine theta j cap, यही तो लिखते हो ना, i cap plus j cap plus k cap. I cap में क्या मिल रहा है, आर कॉस थीटा, तो लिख लोगे r cos theta i cap plus j cap में क्या मिल रहा है, r sine theta j cap. ठीक है, अब यही चीज आप d r upon d t find कर लो यहां पर, क्योंकि आपको एक्सीलरेशन निकालना और d two r upon d t square निकालना पड़ेगा। D r upon d t find करो, d r upon d t find करेंगे तो आपको मिलेगा क्या, आर तो हमारा कांस्टेंट है, समझना आर कांस्टेंट क्योंकि रेडियस है, रेडियस चाहे जहां पर आप देखोगे आर जितनी वैल्यू है उतनी ही रहेगी। तो इसी को हम ऐसे भी तो लिख सकते थे ना, आर को कॉमन कर लेते cos theta i cap plus sine theta j cap. अब r d r upon d t निकालो और आसान हो जाएगा। आर हमारा बाहर हो गया, कॉस थीटा का डिफरेंशिएशन माइनस का साइन थीटा, थीटा करेंगे तो d theta by d t i cap plus का साइन थीटा का differentiation cos theta into theta करेंगे d theta by d t का जे कैप। ठीक, ये हमारा d r upon d t निकला। इसी प्रकार इसी प्रकार अगर हम d two r upon d t square निकाले तो पहले वैल्यू रख के इधर निकालो, d theta upon d t बाहर कर लो, r d theta by d t बाहर कर लिया, मिला क्या हमको minus sine theta i cap plus का कॉस थीटा जे कैप। अब अगर हम d two r upon d t square निकालें तो ये तो हमारा वैसे ही रहेगा, r d theta by d t already. Sine theta का डिफरेंशिएशन करेंगे क्या हो जाएगा, कॉस थीटा इंटू थीटा करेंगे d theta by d t i cap, cos theta करेंगे तो minus sine theta d theta by d t j cap, क्या हो जाएगा r d theta by d t बाहर कर लो, d two theta sorry d theta by d t है, d theta by d t का होल स्क्वायर हो जाएगा। भाई दो हो गए ना, a dot a a square, क्या मिला हमको, माइनस का cos theta i cap minus का साइन थीटा जे कैप। आप क्या करो, आप क्या करो, माइनस को भी बाहर निकालो यार। जब माइनस को बाहर निकालेंगे d theta by d t के क्या लिखेंगे, ओमेगा स्क्वायर, are से मल्टीप्लाई करा लो अंदर, आर से अंदर मल्टीप्लाई करा लो। हम क्यों करा रहे हैं अभी ध्यान हो गया, r cos theta i cap plus r sine theta j cap, r की ही वैल्यू होती है, r cos theta i cap plus r sine theta j cap equal to, ये किसकी वैल्यू है, आर की वैल्यू, यहां पर लिख लो, since d theta by d t equal to omega था इसलिए हमने यहां पर ओमेगा लगा दिया, माइनस में ओमेगा स्क्वायर, ये वैल्यू है आर की, यहां पर भी लिख लो since r equal to r cos theta i cap plus r sine theta j cap. This is your d two r upon d t square को लिखते हैं एक्सेलरेशन। प्रूव हुआ कि नहीं हुआ? बिल्कुल समझ में आया। हमने क्या किया, थीटा एंगल पर ये झुका था, हम जानते हैं कोई भी पोजीशन वेक्टर निकाल तो i cap plus j cap, i की वैल्यू क्या थी r cos theta i cap plus r sine theta j cap, d r upon d t निकाला, फिर हमने d two r upon d t square निकाल लिया जिसकी वैल्यू एक्सेलरेशन होती है, सॉल्व करने के बाद माइनस ओमेगा स्क्वायर are आ गया। नोट कर लीजिए, टेक स्क्रीनशॉट सुन। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन कह रहा है find the unit tangent vector at any point on the curve. Curve की वैल्यू दी जा रही है, एक्स की value t square plus two given, लिखते चलो, given x is equal to t square plus two, y is equal to दे रहा है four t minus five, four t minus five, z की वैल्यू हमारी कितनी दी जा रही है two t square minus sixty, two t square minus sixty. X और वाई जेड की वैल्यू हमें दी जा रही है, where t is any variable, यहां पर t हमारा कोई वेरिएबल है। Also determine the unit tangent vector at a point t equal to two पर, at t equal to two पर find find unit tangent vector. Unit tangent vector unit vector T होता है, आपको फाइंड करना है। यूनिट वेक्टर टी की वैल्यू कैसे निकालते हो? Vector B upon mod vector B. क्यों? तो सबसे पहले आप पोजीशन वेक्टर निकाल लो, इसके लिए सॉल्यूशन लिख लो, सिंपल है, कुछ भी नहीं इसमें। पोजीशन वेक्टर are निकालो, कितना होता है? X i cap plus y j cap plus z k cap. X की वैल्यू क्या है? T square plus two i cap plus four t minus five j cap plus two t square minus six t k cap. अब आई जे और के हो गया, ठीक है। अब क्या करेंगे, डी आर की वैल्यू तो मिल गई, हमें फाइंड क्या करना है? Unit tangent vector. T की वैल्यू क्या होती है? वेक्टर बी अपान में मॉड वेक्टर बी, तो वी निकालो, वेलोसिटी वेलोसिटी we निकालो, that's equal to d r upon d t. R का डिफ्रेंसिएशन निकाल लो, क्या हो जाएगा? टी के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंसिएशन करोगे क्या मिलेगा? Two t i cap by two का तो जीरो हो जाएगा, प्लस फोर टी का करोगे तो फोर जे कैप प्लस का टू टी स्क्वायर करोगे four t minus six k cap. At t equal to two पर, जब टी इक्वल टू टू पर निकालोगे तो क्या मिलेगा हमको? Velocity that's equal to at t equal to two, याद रखना क्योंकि दिया जा रहा है ना, at t equal to two पर, बिल्कुल टी इक्वल टू रख दो, four i cap plus four j cap, t equal to रखोगे फोर टू जा eight minus six plus two k cap, ये वेलोसिटी आ गई, ठीक है। अब हमें निकालना क्या है? Unit tangent vector. Unit tangent vector कैसे फाइंड करते हो? यूनिट टेंजेंट वेक्टर हमने फार्मूला आपको बता ही दिया है, वेक्टर बी अपान में mod vector B. Vector B की वैल्यू क्या है? Four i four j plus two k, four i plus four j plus का two k divide by square root of four का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर प्लस टू का square, four i plus four j, two common कर लो ना, two i plus two j plus का k cap divide by four four जा sixteen plus sixteen plus four, कितना आया? Two, two i cap plus two j cap plus का के कैप डिवाइड बाई सोलह प्लस सोलह बत्तीस, बत्तीस चार छत्तीस, स्क्वायर रूट ऑफ छत्तीस की वैल्यू छः होती है, टू थ्री जा सिक्स, आई कितना one by three, two i cap plus two j cap plus का के कैप।
या यूनिट वेक्टर टी। नोट कर लीजिए, take screenshot soon, take screenshot soon, take screenshot soon. आया समझ में सबको, क्लियर हुआ? आगे हम सोच रहे हैं एक वीडियो और बना दिया जाए, क्योंकि आपको अगर बना दिया, दिया जाएगा तो लगभग भी डेढ़ घंटे से ज़्यादा लगेंगे, क्योंकि अभी radial acceleration and tangential acceleration वो बाकी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो वो तो आपको पढ़ के ही जाना है। उसके बाद और भी कुछ क्वेश्चन है, उसके बाद हम एक्सरसाइज पे बात करेंगे। एक्सरसाइज में टोटल आठ क्वेश्चन है, एक पार्टिकुलर एक अलग से वीडियो बना ही दी जाए, अदरवाइज लगभग अढ़ाई तीन घंटे की वीडियो बन जाएगी और आप बोर हो जाओगे, इसलिए दो पार्ट में करके पढ़ लेंगे, आराम से हम लोगों को समझ में आ जाएगा। ठीक है, आज के इस लेक्चर में किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुई ना? ऐसे किसी भी लेक्चर में प्रॉब्लम नहीं होगी, आज के लेक्चर में नहीं, किसी भी लेक्चर में प्रॉब्लम नहीं होगी। सिर्फ आपको करना क्या है, आपको करना क्या है, आपको रेड कलर के सब्सक्राइब का बटन दबा देना है और शेयर भी कर देना अपने दोस्तों के साथ, ताकि हर एक student free of cost knowledge प्राप्त कर पाए। बातें समझ में आई? मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ, टिल then बढ़िया से पढ़ाई करें, ऑल the very best.